नमस्कार किसान भाइयों, मैं pranav फिर से आप लोगों के लिए एक नया जानकारी के साथ आ गया हूं। तो आज के वीडियो बहुत ही ज्यादा आप लोगों के लिए इंटरेस्टिंग होने वाला है। आप अगर धान की फसल कर रहे हो, चाहे कोई भी फसल कर रहे हो, अगर आप पहली बार pranav Krishi kendra CG 105 channel में विजिट कर रहे हो, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर दीजिएगा और वीडियो को स्किप मत कीजिएगा, नहीं तो क्या है आज का वीडियो इतना ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, आपके हाथों से जाने वाला है, इसलिए वीडियो को तो बिल्कुल स्किप मत कीजिएगा। मैं आज का वीडियो बताऊंगा थाईमेथॉक्सिन 25% डब्ल्यू जी के बारे में। ये हमारे फसल के लिए कितना ज़्यादा महत्वपूर्ण है और हमारे फसल को किस किस कीटा कीट से निजात दिलाता है। ठीक है, आप अगर अभी धान का फसल लगा रहे हो, चाहे कोई सा भी फसल लगाए हो, आपके फसल में अगर वाइट मक्खी मतलब सफेद मक्खी, भूरा माहू या लिफ फोल्डर की समस्या आ रही है तो ये वीडियो बहुत ही महत्वपूर्ण आप लोगों के लिए होने वाला है, इसलिए वीडियो को स्किप मत कीजिएगा और अंत तक वीडियो को देखिएगा, क्योंकि एक गलत डिसीजन, एक गलत जानकारी आप लोगों को क्या ले डूब सकता है, इसलिए वीडियो को अंत तक देखिए। अगर आपके फसल में अभी वाइट वाइट फ्लाई क्या बोला, अगर आपके फसल में सफेद मक्खी और लीफ फोल्डर या भूरा माहू का प्रथम स्टेज है तो आप क्या कीजिए, थीमेथॉक्सिन 25% डब्ल्यू जी का आप छिड़काव कर सकते हैं। और थीमेथॉक्सिन 25% डब्ल्यू जी क्या है, ग्रेनाइट फॉर्म में आता है, मतलब ये दानेदार फॉर्म में आता है, चाउमीन जैसा दिखता है, लेकिन क्या है ये छोटा छोटा चाउमीन का टुकड़ा जैसा रहता है, दानेदार फॉर्म में रहता है। ये क्या है, घुलनशील होता है, गंधहीन होता है। ठीक है, इसका आप प्रति एकड़ 100 ग्राम का छिड़काव करेंगे तो क्या है, आपके जो फसल में जो लगने वाले धान के फसल हो, चाहे कोई सा भी फसल हो, लगने वाले सफेद मक्खी, लीफ फोल्डर और क्या है लीफ फोल्डर और भूरा माहू से, भूरा माहू के प्रथम जो अटैक है उससे बच सकते हो। और एक कीटनाशक एक सिस्टमिक कीटनाशक है, इसलिए इसका जो असर है वो बहुत ही बेहतरीन देखने को मिलता है। और एक बात आप, आप ध्यान रख सकते हो, अगर आप ये जो दवाई का छिड़काव कर रहे हो तो इसके साथ चिपको का भी 10 एम एल चिपको का भी छिड़काव कीजिएगा तो क्या है, हमारा दवाई का जितना भी वेस्ट होता था वो वेस्ट नहीं होगा और हमारा जो दवाई है 100% हमारे कीट को मारने, कीटों को मारने के लिए।